तो पहुंच चुके हैं नरसिंहगढ़ का किला और ये किला जो है एमपी का तीसरा सबसे बड़ा किला, यानी कि इससे बड़े दो किले और हैं, एक किला जो कि मांडू में है और दूसरा किला जो कि ग्वालियर में है और उसके बाद तीसरा किला ये सबसे बड़ा है। तो क्या हाल भाई लोग, मैं शिवम एकदम बढ़िया और आशा करता हूँ कि आप सभी लोग भी एकदम बढ़िया होंगे। आज हम फाइनली पहुंच चुके हैं नरसिंहगढ़ का किला देखने के लिए। तो ये है वो किला, ये किला अपने आप में एक रहस्यमय किला है और ये अपने अंदर कुछ रहस्य दबाए हुए है। क्यों ये इस किले को कहा जाता है भूतिया, वो हम आपको बताएंगे। बस जुड़े रहिए आप हमारे साथ। चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको पूरे किले का बढ़िया सा नज़ारा। ये किला करीब करीब 400 साल पुराना है और पारस राम जी के द्वारा ये किला बनवाया गया था। मालवा का कश्मीर भी इसी नरसिंहगढ़ को कहा जाता है। ये किला काफ़ी बड़ा है और इस किले की बात यदि की जाए तो इसमें 304 कमरे हैं, 4 बड़े हॉल हैं, 12 चौक हैं और 64 बरामदे हैं। तो जो कि काफ़ी बड़ा है और खंडर स्थिति में हो चुका है, लेकिन यहाँ से पूरा नरसिंहगढ़ दिखता है। किले को घूमने में हमें काफ़ी समय लगने वाला है, करीब करीब 3 से 4 घंटे का समय लगेगा, लेकिन हम काफ़ी कम समय में ये किला कवर करने वाले हैं और आपको एक बेहतर वीडियो हम पहुंचाने वाले हैं आप तक। नरसिंहगढ़ में आए थे तो हमने बताया था कि नरसिंहगढ़ चारों तरफ से पहाड़ से घिरा हुआ है और किले से पूरा नरसिंहगढ़ दिखता है। देख रहे हैं वो है जल मंदिर जो कि भोलेनाथ का है, मतलब जबरदस्त यार, अमेजिंग। और किला जो है अपन पहली बार घूमने आए थे, राजगढ़ वाला गए जरूर थे लेकिन वो उतना बढ़िया नहीं था जितना बढ़िया ये है। और ये ना धरोहर है पर इसकी सुरक्षा नहीं की जा रही है।
ये किला अपने समय का सबसे भव्य किला है। इसकी स्थापत्य कला का कोई तोड़ नहीं है आज के समय में। ये अपना एक अलग ही महत्व रखता है। इसके चारों तरफ हरियाली और प्राकृतिक जो परिवेश इतना अच्छा है जिसका कहीं भी कोई सानी नहीं है।
ये देखिए एक भव्य बावड़ी आज के टाइम में जो कि खंडहर में तब्दील हो चुकी है, लेकिन ये बावड़ी अपने टाइम की एक असीम कलाकृतियों में से एक थी।
ये देख रहे हैं आप पूरा नरसिंहगढ़ शहर बसा हुआ है और वो चारों तरफ पहाड़ देख रहे हैं। ये जल मंदिर है, ये जो मंदिर आप देख रहे हैं ये नरसिंह भगवान का मंदिर है। और किला वो देख रहे हैं काफी बड़ा किला है यहाँ। और एक रास्ता यहाँ से ये जाता है, खुफिया रास्ता बोल सकते हैं आप इसको, जो कि पुराने समय में राजा महाराजा बनवाया करते थे। और ये जो है ये किले से बाहर जंगल में निकल जाता है ये रास्ता। यहाँ पर एक बारात घूमने आई थी, किला घूमने के लिए यहाँ पर आई थी, लेकिन हुआ कुछ यूं कि वो बारात जो आई थी वो यहाँ से गायब हो गई और तब से अभी तक उसका कुछ पता नहीं चला है कि वो कहाँ गए कहाँ नहीं गए, क्या हुआ उनके साथ क्या नहीं हुआ। तो ऐसी घटनाएं जो है पहले घटित हुआ करती थी, ये ना कल्पना से परे होती व्यक्ति की, तो व्यक्ति को समझ पाने में थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अभी हम किले के उस हिस्से पर थे, ऊपर वाले पर, वहाँ से हम घूम के आए हैं। पूरा ये पूरा पैक है और उसके ऊपर भी हम गए थे। और ये उसका दूसरा हिस्सा जो कि हमने आपको ऊपर से दिखाया था, ये रहा वो हिस्सा।
इस किले के अधिष्ठाता देव भगवान नरसिंह का ये मंदिर विशाल मंदिर है। इसी मंदिर के नाम पर और इन्हीं भगवान के नाम पर इस गढ़ का नाम नरसिंहगढ़ पड़ा है। और इधर आप देख सकते हैं श्री बालाजी सरकार जो कि इस मंदिर के अधिष्ठाता देव हैं, उनका भी मंदिर बना हुआ है।
यहाँ से एक रास्ता और है और वो रास्ता जाता है यहाँ से बाहर की तरफ, यानी कि एक दूसरा द्वार है जो आपको सीधे शहर में ले जाएगा पीछे की ओर से। और ये पूरा शहर बसा हुआ है, आप देख रहे हैं नरसिंहगढ़ काफ़ी बड़ा है, किला काफ़ी बड़ा है और काफ़ी नहीं बहुत बड़ा है। तो आपको रास्ते खुद तलाशने पड़ेंगे और देखने पड़ेंगे कि आखिर आप कहाँ से पहुँच सकते हैं। तो थोड़ा संभल कर चलिएगा क्योंकि यहाँ पर स्थिति कुछ ऐसी भी आपको देखने को मिलेगी।
खंडर में तब्दील हो गया है। तो थोड़ा सावधानी रखें, ध्यान रखें इस चीज़ का कि किला देखने के चक्कर में आप खुद का नुकसान ना कर लें।
मालवा भाषा अपने आप में एक ऐसी भाषा है जिसमें आपको 2-3 भाषाओं का समावेश मिल जाएगा। Rajasthani culture plus Malwa culture मिलके एक ऐसी नई भाषा का निर्माण करता है।
यहाँ की भाषा जो है ना, अपनी भाषा से थोड़ी खड़ी है, अब खड़ी है।
खड़ी खड़ी नहीं है, खड़ी खड़ी वहाँ की है अपना भिंड साइड की। तो कभी हाँ तू करके कभी नहीं बोला जाएगा।
मालवा मालवा भाषा की।
यहाँ पे आपको तम और तम करके बोलते हैं। तम का मतलब आप होता है।
हाँ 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 हाँ, थोड़ी इसी तरीके की, मतलब ठीक है, बढ़िया लगती है यहाँ की भाषा, लेकिन फिर भी।
हाँ, तम, तमारो, मारो, ये यहाँ के लोकल वर्ड्स हैं।
हाँ हाँ हाँ।
भाषा मेरी मातृभाषा भी बोल सकते हैं आप, क्योंकि मैं यहाँ पे पैदाइश मेरी यहीं की है, तो नरसिंहगढ़ मेरा पैतृक क्षेत्र भी है, इसीलिए मुझे इस जगह से बहुत ज़्यादा प्यार है। मैं आपको बाबा बैजनाथ के दर्शन कराता हूँ। यहीं से आपको बाबा बैजनाथ के दर्शन हो रहे हैं। ये है हमारे बड़े महादेव। दूर पहाड़ी पर बाबा बैजनाथ धाम, जो कि बड़े महादेव के नाम से प्रसिद्ध है। उसी के बाजू में पानी की टंकी जो है, जस्ट उसके ऊपर छोटे महादेव विराजमान है और एक सरोवर है और अनेकों अनेक मंदिर इस पहाड़ी पर विराजित हैं। इस पहाड़ी में आपको कई सारे देवी देवताओं के मंदिर मिल जाएंगे।
चलो चलो, मिल गया क्या रास्ता? रास्ता सही है क्या?
रास्ता तो ठीक है, पर अत्यंत जीर्ण जीर्ण स्थिति में है भाई।
चलो चलो चलो। ओहो, खत्म है भाई, खत्म है।
कई सारी कहानियां हैं, कई सारे किस्से हैं, जिनमें से एक किस्सा बहुत ही प्रचलित है कि यहाँ के जो महाराज हैं उनके जो कुंवर थे, कुंवर चैन सिंह दरबार, से लगभग 70 किलोमीटर दूर सीहोर है। सीहोर जाकर अपना एक युद्ध लड़ा। माँ भगवती से उन चैन सिंह दरबार को जो है आशीर्वाद प्राप्त था, तो उन्होंने अपना सिर काट के सारी रात अंग्रेजों से युद्ध करते रहे। ऐसी कथा यहाँ पे दंत कथा प्रचलित है। और सुबह होते होते उन्होंने लगभग लगभग 4000 अंग्रेजों को मार चुके थे। महाराज चैन सिंह दरबार की इस नरसिंहगढ़ में, बीच नरसिंहगढ़ में एक छतरी बनी हुई चैन सिंह महाराज की छतरी के नाम से, और उनकी एक छतरी सीहोर में भी है।
ये देख रहे हैं, ये बहुत छोटा लगता है भाई साहब नरसिंहगढ़ जब आप किले के ऊपर से देखते हैं, और आप एक नज़र में पूरे नरसिंहगढ़ को देख सकते हैं महज किले से, और आप समझ सकते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पर है और कहाँ पर आपको पहुँचना है। तो ये चीज़ ना किले से देखने में बहुत अच्छा लगता है भाई साहब। मैं एक महीने यहाँ पर रुके हुए, लेकिन महीने के अंत में हमें जाकर समय मिला है तो हम किला घूमने आ गए हैं। वो भी जितेंद्र भैया ने आज हमारा पूरा सहयोग किया, जिस कारण से हम आज यहाँ पर पहुँच पाए हैं, तो इनके लिए दिल से धन्यवाद।